हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं शिल्पा आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ इजी तरीके से फूली फूली गर्मा गर्म आलू की पूड़ी, जो बहुत ही इजी तरीके से आप घर पर बना सकते हैं। और गर्मा गर्म पूड़ी के साथ आप खाइए तीखी सी खट्टी सी चटनी, जिसको मैंने सिके हुए टमाटर, लहसुन और तीखी सी हरी मिर्ची के साथ बनाया है। बहुत ही टेस्टी लगती है चटनी और इजी तरीके से भी इसको भी आप घर पर बना सकते हैं। मतलब खाते खाते आपका पेट तो भरा जाएगा लेकिन मन बिल्कुल भी नहीं भराएगा दोस्तों। तो आइए देर ना करते हम इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम करते हैं पूड़ी के लिए डो तैयार। तो इसके लिए मैंने एक बाउल में एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है। अब इसमें हम डालेंगे आधी कटोरी बेसन। बेसन आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन मैंने पूड़ी का टेस्ट बनाने के लिए आधी कटोरी बेसन डाला है। अब इसमें हम डालेंगे दो उबले हुए और कद्दूकस किए हुए आलू। मैंने इसको इससे छिलनी से कद्दूकस किया है। इसको हाथ से मैश मत कीजिएगा, क्योंकि हाथ से मैश करते हैं ना तो इसमें गुठलियाँ रह जाती हैं और गुठलियाँ रह गई तो पूड़ियाँ हमारी अच्छे से फूली फूली नहीं बनेंगी। तो इसको अच्छे से कद्दूकस कर लीजिएगा, जिससे कि पूड़ी हमारी अच्छे से फूली फूली बने। अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया आप जितना डालेंगे उतना अच्छा लगेगा पूड़ी में दिखने में। अब दो से तीन बारीक कटी हुई हम इसमें डालेंगे मीठा नीम। अब एक चम्मच डालेंगे कसूरी मेथी, जिसको हम हाथ से अच्छे से क्रश कर लेंगे, और आधी चम्मच हम इसमें डालेंगे अजवाइन, उसको भी हम हाथ से अच्छे से क्रश कर लेंगे। हाथ से क्रश करने से क्या होता है, इनका फ्लेवर और बढ़ जाता है, इसलिए इसको हाथ से क्रश करके ही यूज़ कीजिएगा अजवाइन और कसूरी मेथी को। पूड़ी को चटपटा बनाने के लिए अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो मैं इसमें डालूंगी आधी चम्मच चाट मसाला, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। तो मैं इसमें एक चम्मच नमक डाल रही हूँ, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच हींग। हींग को आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। हींग से है ना पूड़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और हमारे पाचन क्रिया के लिए भी हींग बहुत ही अच्छी होती है। तो हींग को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। मसाले आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो, जो भी मसाले आप पसंद करते हैं वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक टाइट सा डो तैयार करेंगे। ध्यान दीजिएगा, पानी थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा और हमें टाइट डो लगाना है, क्योंकि हमने इसमें आलू मिक्स किया है ना, तो आलू बाद में पानी छोड़ता है तो डो हमारा ऑटोमेटिक गीला हो जाएगा, इसलिए हम टाइट सा डो लगाएंगे और पानी थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। इस डो में हमारा पानी बहुत ही कम यूज़ होता है और आप देखेंगे कि डो हमारा तैयार है। थोड़ा सा तेल हम हाथ में लेकर इस डो में लगा लेंगे और इस डो को एक दो बार और अच्छे से मसल लेंगे।
बस डो हमारा रेडी है। थोड़ा सा तेल हम डो में लगा देंगे और दिखा देती हूँ आपको डो एक बार पास से, ये देखिए। अब इसको हम ढक देंगे और मैं आपको पानी दिखा देती हूँ। आधी कटोरी ही हमारा पानी यूज़ हुआ है, बहुत कम पानी यूज़ होता है इसमें। अब डो को हम दस मिनट के लिए ढक देंगे। आइए जब तक हम चटनी तैयार करते हैं। चटनी बनाने के लिए मैं जाली वाला स्टैंड का यूज़ कर रही हूँ। इसको मैंने गैस पर रख दिया है और गैस को हम ऑन कर देंगे। आप कोई भी स्टैंड यूज़ कर सकते हैं। अब इसके ऊपर हम रखेंगे लाल चार टमाटर। अब इसको हम चिमटे की सहायता से पलटते हुए इन चारों साइड से अच्छा सा सेक लेंगे। हमारे ये टमाटर बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहना चाहिए, अच्छे से सिक जाना चाहिए। और आप देखेंगे कि टमाटर चारों साइड से अच्छे से सिक गए तो इन टमाटरों को मैं हटा देती हूँ। इसी तरीके से हम कुछ लहसुन की कलियाँ और तीन तीखी हरी मिर्ची को भी सेक लेंगे। इसको भी हम अच्छे से चारों साइड से सेक लेंगे। जब ये चारों साइड से अच्छे से सेक जाएगी तो इनको भी हम हटा देंगे, गैस को ऑफ कर देंगे। अब मैं इसमें इलेक्ट्रॉनिक चॉपर का यूज़ कर रही हूँ, इसी में हम चटनी बनाएंगे। इससे चटनी बहुत ही अच्छी बनती है। यदि आपके पास ये नहीं है तो आप हैंड ग्राइंडर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसको मैं ऑन कर देती हूँ और मैं आपको बता देती हूँ इसको किस तरीके से यूज़ करते हैं। ये देखिए, इसका मैं ढक्कन लगा दूंगी। इस तरीके से मैं इसको लगा कर और इसको हम दबाएंगे ना तो ये ऑन हो जाएगा। इससे क्या होगा, चटनी हमारी दरदरी पिसेगी और चटनी बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब इसमें हम चार सिके हुए लहसुन की कलियां डालेंगे, हरी मिर्ची डालेंगे सिकी हुई तीन, इनको मैं बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर देती हूँ। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे इसमें और एक मीडियम साइज़ का प्याज डालेंगे जिसको मैं बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लूँगी। हम इसमें टमाटर बाद में ऐड करेंगे, पहले हम इन्हीं को अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। तो मैं इसका ढक्कन लगा लेती हूँ और इसको हम दबाते हुए हल्का सा दरदरा पीस लेंगे। और ये देखिए अच्छे से दरदरी पिस गई है। हम टमाटर बाद में ऐड करेंगे क्योंकि हम टमाटर पहले ऐड कर देते तो ये अच्छे से नहीं पिस पाती। अब इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे तो टमाटर के हम छिलके निकाल लेंगे और चारों टमाटर को कट करके हम डाल देंगे और टमाटर की जो ऊपर की जो गुठली है उसको हम हटा देंगे। देखिए इसके ऊपर की गुठली है जो मैं इसको ऐड नहीं करेंगे, इसको हम हटा देंगे और इसी तरीके से कट करके चारों टमाटर को ऐड कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच काला नमक। अब इसमें हम पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे और इसका ढक्कन लगाकर इसको हम दरदरा सा पीस लेंगे। आप चाहें तो इसको मिक्सी में भी पीस सकते हैं, लेकिन हमें इसको बारीक बिल्कुल भी नहीं पीसना है, दरदरा ही पीसना है। तो आप देखेंगे कि हमारी दरदरी सी चटनी बनकर रेडी हो गई है और आपने देखा बहुत ही इजी तरीके से बनकर रेडी हुई है। और मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, ये देखिए बहुत ही टेस्टी लगती है ये चटनी। अब इसको हम एक कटोरी में निकाल लेंगे।
और ऊपर से हम थोड़ा सा डाल देंगे इसमें नींबू का रस। और आप देखेंगे कि हमारी इजी तरीके से चटपटी सी और Tikhi chutney बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही इजी तरीके से बन भी जाती है। इसको आप नॉर्मल रोटी के साथ या पराठे के साथ या गर्मा गर्म पूड़ी के साथ टेस्ट कीजिएगा, रियली बहुत ही अच्छी लगती है। मतलब खाते खाते पेट भरा जाएगा, लेकिन इस चटनी के साथ हमारा मन बिल्कुल भी नहीं भराएगा। तो इस चटनी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम डो को देख लेते हैं। दस मिनट हो गए, डो भी हमारा अच्छे से सेट हो गया है। एक बार मैं इस डो को मसल मसल के सही कर लेती हूँ। और ये देखिए डो भी हमारा सही हो गया है। अब थोड़ा सा डो हम हाथ में लेंगे और एक मीडियम साइज़ की लोई बनाएंगे। जिस तरीके से हम नॉर्मल पूड़ी के लिए लोई बनाते हैं सेम वही साइज़ होना चाहिए। ये देखिए, ना ज़्यादा बड़ा और ना ज़्यादा छोटा। अब एक बाउल में मैंने सूखा गेहूं का आटा लिया है। अब इस लोई से हम इसको अच्छे से कोट कर लेंगे और इसको बेलना स्टार्ट करेंगे। तो आप ध्यान दीजिएगा, हमें इसको हल्के हाथ से बेलना है और गोल घुमाते हुए बेलना है और ज़्यादा पतला बिल्कुल भी नहीं बेलना है। और ये देखिए हमारी एक पूड़ी बेलकर तैयार हो गई है। इसके किनारे देखिए, किनारे से हल्की सी मोटी है क्योंकि हमें इसको मोटा ही रखना है। मोटी रखेंगे तो ये फूल भी जाएगी और यदि आप पतली रखेंगे तो ये पूड़ी हमारी अच्छे से फूलेगी नहीं। अब इसको हम एक प्लेट में रख देंगे और इसी तरीके से हम बाकी सारी पूड़ी बनाकर एक प्लेट में रखते जाएंगे। और आप देखेंगे कि मैंने पाँच से छः पूड़ी अच्छे से बेल कर एक प्लेट में रख ली है और ये फ्राई करने के लिए तैयार है। आइए अब हम इनको फ्राई करते हैं। पूड़ी को फ्राई करने के लिए मैंने मीडियम फ्लेम पर कढ़ाई में तेल को गर्म करने के लिए रख दिया है। तेल भी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, तो थोड़ा सा डो मैं इस तेल में डालकर देख लेती हूँ। ये देखिए तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, तो इस डो को मैं निकाल लेती हूँ। अब इसमें हम एक एक पूड़ी को फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम हमारा मीडियम ही रहेगा। पूड़ी को हल्के हाथ से दबाते हुए हम इसको फ्राई करेंगे और आप देखेंगे कि पूड़ी हमारी आसानी से फूल रही है। पूड़ी को फ्राई करने के लिए तेल हमारा अच्छा सा गर्म होना चाहिए। यदि तेल हमारा ठंडा रहा तो पूड़ी हमारी अच्छे से फूलेगी नहीं। और आप देखेंगे कि पूड़ी हमारी अच्छे से फूल गई है और ये दोनों साइड से अच्छे से सिक गई है। तो मैं इसको मैं निकाल लेती हूँ। ये देखिए इसका कलर कितना प्यारा आया है। अब इसी तरीके से हम दूसरी पूड़ी भी डाल लेंगे और इसको भी हम अच्छे से दोनों साइड से फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए दूसरी पूड़ी भी हमारी अच्छे से फूल गई है। ये देखिए, और इसमें धनिया देखिए कितना अच्छे तरीके से दिख रहा है। ये देखिए, वाह कितनी प्यारी तरीके से फूली ये पूड़ी। अब इसको भी हम एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम बाकी सारी पूड़ियों को फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए हमारी सारी पूड़ियाँ फ्राई होकर रेडी हो गई हैं। और मैं आपको एक पूड़ी को अंदर से फोड़कर दिखा देती हूँ। ये देखिए इसमें धनिया कितना प्यारा लग रहा है और इस पूड़ी का कलर कितना प्यारा आया है। चटपटी सी आलू की तीखी पूड़ी, और इसको आप खाइए तीखी खट्टी चटनी के साथ। रियली बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और इसको आप घर पर आसानी से बना सकते हैं। तो आप जल्दी से इन आलू की पूड़ियों और तीखी खट्टी चटनी के साथ टेस्ट कीजिए और मुझे बताइए कि ये रेसिपी आप सभी लोगों को कैसी लगी। यदि आप सभी लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आती तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसी तरीके से मैं हेल्दी टेस्टी इजी रेसिपी आप सभी लोगों के लिए लाती रहूँगी। हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.
बाय।